Passport Package में Multiple फ़ोटोज़ कैसे Use करें? Passport एक्सप्रेस में स्टैंडर्ड प्रिंटिंग साइज़ को ध्यान में रखते हुए अनेक प्रकार की साइजेस दी गई हैं, जैसे कि 4 by six, five by seven, six by eight, eight by twelve और 12 बाई एटीन। इनमें से कोई भी एक साइज़ सिलेक्ट कीजिए और नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए या साइज़ पे डबल क्लिक कीजिए। क्रिएट डिज़ाइन विंडो में Package टैब पे क्लिक कीजिए। Passport एक्सप्रेस में आपको बहुत सारी कैटेगरीज दी गई हैं, जैसे कि general, ID, mix, passport, stamp और वीज़ा। Passport टैब में क्लिक कीजिए। इस तरह आप अपने पैकेजेस को जूम इन जूम आउट करके देख सकते हैं। अब एक कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद मन चाहे Package पे डबल क्लिक कीजिए। फ़ोटोज़ इंसर्ट करने के लिए फ़ोटो टैब पे क्लिक कीजिए। ब्राउज बटन पे क्लिक करके फ़ोटोज़ की पाथ सिलेक्ट कीजिए। आप अपने photos hard disk, CD drive, pen drive या ब्लूटूथ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह आपको अपने फ़ोटोज़ दिखाई देंगे। आप अपने फ़ोटोज़ को जूम इन या जूम आउट करके देख सकते हैं। सॉर्ट ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने फ़ोटोज़ को date, time, name, size, type, orientation, used, ascending और डिसेंडिंग तरीकों से सॉर्ट करके देख सकते हैं। फ़ोटोज़ को Package में इंसर्ट करने के लिए फ़ोटो टैब पे जाएँ और मन चाहे फ़ोटो पे डबल क्लिक कीजिए। अब इस Package में Multiple फ़ोटोज़ इंसर्ट करने के लिए Package एरिया को सिलेक्ट कीजिए और फ़ोटो टैब में जाकर फ़ोटो पे डबल क्लिक कीजिए। प्रीसेट टैब से फ़ोटोज़ को तरह तरह के प्रीसेट्स अप्लाई कर सकते हैं। प्रीसेट में दो ऑप्शन दिए गए हैं, कलराइज और आउटलाइन। कलराइज प्रीसेट को अप्लाई करने के लिए फ़ोटो को सिलेक्ट करके किसी भी एक प्रीसेट पर डबल क्लिक कीजिए। रीसेट बटन पर क्लिक करके आप उस प्रीसेट को रीसेट कर सकते हैं। इसी तरह आप आउटलाइन प्रीसेट को भी अप्लाई कर सकते हैं।
प्रोजेक्ट को सेव करने के लिए सेव प्रोजेक्ट बटन पे क्लिक कीजिए। नेम दीजिए, पाथ सिलेक्ट कीजिए और ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। आपका प्रोजेक्ट सेव हो जाएगा। Package को जेपीजी फॉर्मेट में सेव करने के लिए जेपीजी बटन पे क्लिक कीजिए। अब ऑर्डर नंबर दीजिए और ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर नेम दीजिए, पाथ सेलेक्ट कीजिए और प्रिंटर के मुताबिक कलर प्रोफ़ाइल सेट कीजिए। ऑप्टिमाइज क्वालिटी या ऑप्टिमाइज फ़ाइल साइज़ में से एक ऑप्शन सिलेक्ट करके ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। अब ओपन बटन पे क्लिक करके आप अपने जेपीजी को एक्सटर्नल व्यूअर में देख सकेंगे। प्रिंट बटन पे क्लिक करते ही आपका Package आपके डिफ़ॉल्ट प्रिंटर के ज़रिए प्रिंट हो जाएगा। ऑर्डर नंबर दीजिए और ओके बटन पे क्लिक करते ही प्रिंट कंप्लीट होने का एक मैसेज बॉक्स आएगा। यहाँ पे आप ऑर्डर नंबर देख सकते हैं।